दोस्तों ये वाली लड़ी जो आप देख रहे हैं ये डबल सर्किट में है और आज आपको मैं ब्लिंक करने का तरीका इसको बताऊंगा किस तरीके से ब्लिंक किया जाता है। वैसे आपको एक चीज़ बता दूं, ये जो आपका राइस वाली हो या फिर एलईडी वाली हो, ये कंटिन्यू चलती रहती है, इसमें कोई ऐसा मास्टर वाला सिस्टम नहीं होता जो ब्लिंक करे, ठीक है। हाँ, कुछ कुछ एलईडी राइस वाली या फिर कुछ आती हैं जिनमें Remote लगा रहता है, जिनमें आप ऑटोमेटिक या फिर अपने हाथ से मैनुअली उसे ब्लिंक करवा सकते हैं। आपको मैं दिखाता हूँ इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से ये वाली, ये थोड़ी सी कॉस्टली आती है, ये मल्टी कलर पे भी होती है, बट आपको मैं कुछ ऐसा एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप इसको भी ब्लिंक करने वाला बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, और घर पे वो भी रॉ मटेरियल से। घर पे पुरानी वाली एलईडी या फिर कोई भी ख़राब हुई हो जो आपकी Remote वाली हो, उसका आप Remote निकाल के रख लो। Remote यानी कि इस टाइप का एक सर्किट आता है, chaser भी बोलते हैं उसको, ठीक है। ये वैसे मार्केट पे भी आता है, फिलहाल मुझे नहीं पता ऑनलाइन पे भी मिलता होगा, बट ये पुराना वाला मेरे पास रखा था ऐसे ही। एक और है मेरे पास जो ट्रिपल सर्किट वाला है, वो अलग से रखा हुआ है। इसमें दो सर्किट वाले आप झालर को अटैच कर सकते हो। देखिए कैसे पता चला दो सर्किट है, तीन सर्किट है। यहाँ पर दो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, ये आउटपुट के लिए लगे रहते हैं। देखिए ये ट्रांजिस्टर दो लगे हुए, दो दो सर्किट वाला है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर इसके कनेक्शन कैसे होने वो आपको डिटेल से बताऊंगा। सबसे पहले आपको इसके कनेक्शन ही बता दूं, फिर मैं आपको ये इसको ब्लिंक करने का तरीका बताऊंगा। उससे पहले आपको बता दूं इसको झालर को रिपेयर कैसे किया जाता है। बहुत बड़ी बात हो कि अगर आपकी झालर डेड हो जाती है उसको आप चुटकी में मात्र पाँच मिनट में ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। आपको एक मेरी वीडियो देखनी होगी, उसमें मैंने आपको डिटेल से बताया। इसको फिलहाल मैंने रिपेयर ही किया हुआ है और इसको रिपेयर करने का जो तरीका है आपको इस वीडियो के बाद ज़रूर देखना चाहिए। उसका वीडियो आपको इसके एंड पे मिल जाएगा या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए फिलहाल इसको ब्लिंक करने का तरीका मैं बताता हूँ। इस टाइप का जो chaser है और Remote है घर में पड़ा अगर आपके हो नहीं हो तो मैनेज कर लो, क्योंकि अगल बगल पुरानी मालाएँ किसी की भी पड़ी रहती है। और ओल्ड टाइम पे आपने देखा होगा कि इस टाइप के सबसे ज़्यादा Remote वाली मालाएँ चल चला करती थी या फिर झालर चला करती थी। मैनेज कर लो, दस पंद्रह रुपये में वैसे सर्किट आ भी जाता है। तो पुरानी किसी भी आप लाइट डेकोरेशन की शॉप में जाओ, वहाँ से आप इजीली मांग के भी ला सकते हो। इस टाइप का chaser आप मांगने के बाद इसके सर्किट के कनेक्शन कैसे करे जाते हैं ये आप देख लो। सबसे पहले आपने इस chaser को इस तरीके से उल्टा कर लेना है और यहाँ पर आपको पॉइंट दिखेंगे। आपको मैं बता दूँ, अगर डबल सर्किट वाला आपका chaser है तो वहाँ पर आपको दो आपको ट्रांजिस्टर मिलेंगे, अगर ट्रिपल सर्किट है तो तीन ट्रांजिस्टर मिलेंगे। जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए तीन ट्रांजिस्टर आपको यहाँ पर मिलेंगे। ट्रिपल सर्किट है यानी कि आप इसमें तीन सर्किट का इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें भी एक प्रोजेक्ट बना रहा हूँ, वो आपको कल परसों मिल जाएगा, क्योंकि दिवाली में आपको पता है मैं इसी टाइप के टॉपिक लाया करता हूँ। और बाकी जो अदर टॉपिक है वो मेरे दूसरे चैनल पर मिलेगा, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब ये दो सर्किट वाला है और हमारी राइस वाली या फिर जो एलईडी है वो भी हमारी दो सर्किट वाली है। तो अब हमने कैसे करना है, इसको उल्टा कर लिए और यहाँ पर जो पाँच यहाँ पर आपको पॉइंट दिख रहे हैं, आपको बताऊँ दो आपके वन और टू जो भी आपको सबसे ऐसे करने के बाद राइट हैंड में दिखे, दो आपके क्या होते हैं इनपुट के, जहाँ पर आप एसी 220 वोल्ट इनपुट कराते हैं, यहाँ से आपके इनपुट होंगे और यहाँ से आपके आउटपुट हो जाएंगे। आउटपुट कहाँ पे होंगे, एक कॉमन का होगा इनमें, इन तीनों में एक कॉमन का होगा और और एक आपका एक सर्किट हुआ, एक आपका एक सर्किट हुआ, ठीक है। मैं आपको एक मार्कर से, अगर इसमें मार्कर के लिख दूँ वो बेटर रहेगा, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ।
सबसे पहले तो आपको इनपुट बता दूँ, इनपुट ट्रैक करके बताऊंगा, ऐसे नहीं कि भाई ये है तो यही है। हो सकता है आपके पास सर्किट दूसरा हो तो उसको आप ध्यान से देखिएगा, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। टाइम को आप थोड़ा सा टाइम देखिए, वीडियो देखिए और अच्छी तरीके से सीखिए, तब आपको अच्छी से समझ में आ भी जाएगा, ठीक है। और कभी भी आप गलती नहीं कर पाएंगे। देखिए यहाँ से देखिए वन और टू, इनको हम ट्रैक करेंगे तो ये डायोड पे जानी चाहिए, यानी कि जो रेक्टिफायर लगा हुआ है, यानी कि चार डायोड यहाँ पर लगी हुई, इन दोनों पॉइंट यहाँ पर डायोड पे जानी चाहिए। एक आपके डायोड के पॉजिटिव, एक डायोड के नेगेटिव पे। इस तरीके से ट्रैक करो, ये जा रहा हमारा इस डायोड पे और ये हमारी लाइन जा रही है इस डायोड पे, यानी कि ये रेक्टिफायर पे जा रहा है। जो लाइन हमारी रेक्टिफायर पे जा रही है वो हमारी एसी इनपुट की होती है, ठीक है। ये दोनों हमारी इनपुट की, इसे कंफर्म हो चुका है, क्योंकि अब मैं इसमें लाइव और न्यूट्रल भी लिख सकता हूँ। आप इसका लास्ट में स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाकी ट्रैक जरूर कीजिएगा, ठीक है। लाइव एंड न्यूट्रल इसमें लिख लिया है मैंने, एल और एन। बाकी बचे तीन, तीनों को हमने कैसे पकड़ना है कि यार यही हमारा आउटपुट का है या फिर यही हमारा कंफर्म करना कि आउटपुट का ही है, तो ठीक है। अब दो इधर के पॉइंट पकड़ लो, ठीक है, वन और टू। आपके जो दो पॉइंट होंगे वो आपके ट्रांजिस्टर के एक लेग से अटैच्ड होंगे। इन दोनों को देखो, ट्रांजिस्टर के एक लेग से अटैच होंगे। ये देखिए वन और टू, ये दोनों ट्रांजिस्टर से अटैच्ड हैं, यानी कि सर्किट वन एक ट्रांजिस्टर से, सर्किट टू दूसरे ट्रांजिस्टर से, और सबसे लास्ट में जो है वो आपका कॉमन होगा, जो आपका यहाँ से अटैच्ड होगा। देखिए आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर से अटैच होगा एक डायोड के एक पॉइंट से। आप देखेंगे यहाँ पर ये, इसको ट्रैक करो, लास्ट में ये कॉमन का है, ये देखिए ये डायोड से एक अटैच्ड है, यहाँ पर देखिए ये डायोड से अटैच है, समझ गए आप। और वो पॉइंट आपका डायोड के पॉजिटिव में जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये पॉजिटिव का है, आपको इसको ट्रैक करो, ये पॉजिटिव पर जाएगा, ये देखिए पॉजिटिव पे जाएगा और यहाँ पर आपका ये दो हो गए। बस यही इसका कनेक्शन है। इसमें लिख भी देता हूँ, ये आपका कॉमन है, सी है, या फिर इसमें पॉजिटिव भी आप लिख सकते हैं, पॉजिटिव, और ये आपका सर्किट वन और ये सर्किट टू। मार्कर नहीं चल पा रहा बट देख लीजिए आप, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, ठीक है। ये लाइव है, ये न्यूट्रल है, सर्किट वन, सर्किट टू, और ये लास्ट में पॉजिटिव का है। आ, आप अपने झालर पे जो आपकी एलईडी होगी ना, दो एलईडी, दो एलईडी के दो सर्किट होंगे, एक सर्किट यहाँ पे दे दो, एक सर्किट यहाँ पे दे दो, और एक जो कॉमन है वो यहाँ पे दे दो, ठीक है। अभी आपको लाइव बताऊंगा और सिखाऊंगा भी। बाकी आप लाइव और न्यूट्रल को ट्रैक कर लो, क्या वो डायोड में जा रही, कंफर्म हो गया तब जाके आप कनेक्शन करो, वरना ब्लास्ट हो जाएगा, chaser भी ख़राब, आपका सर्किट भी ख़राब, सब कुछ ख़राब, ठीक है। I hope कि मेरे चैनल पर आपको बेटर तरीके से समझने को मिलता होगा, और अगर आपको समझ में आ रहा हो तो लाइक भी ठोक दीजिएगा। अब यहाँ पर ये आपको पहले मैं लड़ी दिखा देता हूँ, बिल्कुल ओके है क्योंकि मैंने इसको रिपेयर किया हुआ था। देखिए बिल्कुल ओके है, दोनों सर्किट हमारे ओके, क्योंकि डबल सर्किट मैंने इसको रिपेयर करना बताया था। अब यहाँ पर जो ये इसका आप देख रहे हैं ये वाला सर्किट है, इसको हटा दीजिए, यानी कि इसका जो रेक्टिफायर है इसको हटा दीजिए। और ये जो नेगेटिव है, ये देख रहे हैं आप, ये जो नेगेटिव लिखा हुआ है, इन दोनों वायर को हटा दीजिए। नेगेटिव वाली एक एक करके बता रहा हूँ, ये आपकी नेगेटिव से है। चलिए आपको मैं एक और तरीका बताता हूँ, इसको मैं हटा ही देता हूँ, दोनों वायर को हटा देता हूँ, सिरे से कनेक्शन करना बताऊँगा, ऐसे नेगेटिव पॉजिटिव बताऊँगा आप तो बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। इसको तोड़ के अलग कर लूँ और उनको एक सिरे से बताता हूँ किस तरीके से आपने कनेक्शन करने हैं, ठीक है, समझ में तब आएगा। अब यहाँ पर मैंने ये चारों वायर अलग कर ली है, वन टू थ्री फोर। आपके साथ भी ये सिचुएशन आ सकती है, चारों वायर हैं और कौन सी जोड़ है, ठीक है। देख लो वीडियो और सीख लो। सबसे पहले आपने देखिए डबल सर्किट वाली माला का भी मैं बता रहा हूँ, इसको बार बार मैं माला बोल रहा हूँ क्योंकि अपने इधर इसको माला ही बोला जाता है। अगर आपके इधर इसको झालर बोला जाता है तो आप इसको झालर ही समझ लीजिए, ठीक है। इसको रखते साइड पे और ये देखिए यहाँ पर चार वायर हमारी आ चुकी हैं और चारों वायर में दो वायर आपने ऐसी पकड़नी है जो आपकी एक एक सर्किट से अटैच हो, यानी कि एक एक एलईडी की सीरीज से अटैच हो। देखिए एक वायर ये है जो इस एलईडी से कनेक्टेड है, इस सीरीज से कनेक्टेड है, एक सीरीज ये हमारी, और एक वायर ये है जो इस एलईडी की सीरीज से कनेक्टेड है। देखिए एक सीरीज ये है और एक सीरीज ये है, दो सीरीज यहाँ पर अलग हो चुकी है। देखिए आप क्लियर दिखाऊं, एक सीरीज ये है, एक सीरीज ये है। तो यहाँ पर दो वायर को आप उठाइए दोनों सीरीज को और इस सर्किट के यानी कि chaser के कहाँ पे जोड़ेंगे, सीरीज वन सीरीज टू कहाँ पे बताया था आपको। ट्रांजिस्टर की जो एक एक लेग है जो खाली है ना, उधर पे आप जो सीरीज मैंने आपको बताया था ना वहाँ पे कनेक्ट कर लो। यानी कि ये जो एलईडी की सीरीज आ रखी है, एक को आप ट्रांजिस्टर के एक लेग पे जो खाली है इस पे और एक को इधर पे कनेक्ट कर लो। बाकी लास्ट की जो लाइव न्यूट्रल है उसको छोड़ दो, अभी फिलहाल इसको छुपा दिया, छोड़ दो, ठीक है। इन दोनों पे अभी एक एक मैंने सीरीज कनेक्ट कर लेना है। आयरन हमारा हीट हो चुका है, चलिए जोड़ते हैं। एक ये जो एलईडी की सीरीज़ है इसकी एक बार हमने यहाँ पे जोड़ ली है सीरीज वन पे, ठीक है, ये जोड़ ली। और दूसरी जो सीरीज़ की यानी कि दूसरी जो एलईडी की सीरीज़ की वायर है ये वाली, ये वाली, ठीक है, इसको तो हमने जोड़ लिया है। दूसरी जो एलईडी की सीरीज़ के लिए है उसकी वायर जोड़ ली नहीं हमने इसके जस्ट बगल पे यहाँ पर इस तरीके से हमने इसको जोड़ लिया है। अब लाइव न्यूट्रल अभी नहीं जोड़ना है, सबसे लास्ट में। बाकी कौन सी बची, दो वायर और बची हुई है। आपको पता था ना, दो वायर हमारी सीरीज की है और दो वायर हमारी खाली होंगी, बिल्कुल खाली होंगी, जिनमें कोई भी एलईडी बल्ब अटैच नहीं होगा। अगर अटैच है तो उसको आप छोड़ दो। अगर जिनमें इन इन दोनों में वैसे अटैच नहीं होता, क्योंकि दो आपकी ये पॉजिटिव की होती है जो लास्ट तक खाली रहती है और इसके साथ में ये आपको लास्ट तक खाली ही मिलेगी, ठीक है। इनमें पॉजिटिव बहती है और इनमें नेगेटिव बहती है और ये आपका लास्ट में चारों आपस में मिलके पूरा सर्किट और सीरीज बनाते हैं, पूरा सीरीज को एक साथ जोड़ते हैं, ठीक है। अब जो दो वायर बची जिनमें कोई एलईडी नहीं लगी हुई है, उन दोनों को आपस में जोड़ लो और लास्ट में कनेक्ट कर लो। जो लास्ट का जो पॉइंट बचा था ना, उनमें दोनों को कनेक्ट कर लेना है। चलिए मैं इन दोनों को आपस में जोड़ के वहाँ पर कनेक्ट कर लूँ। चलिए ये काम भी हमारा हो चुका है। अब लास्ट में हमारा बचा लाइव और न्यूट्रल। तो लाइव और न्यूट्रल बिल्कुल सिंपल तरीका है। जो हमारा इधर पे लगा हुआ है ना, इसको, इस वाले को हटा दो, इसको रख लो साइड पे, कभी ना कभी काम आ ही जाएगा। और जो लाइव न्यूट्रल आपका है इधर पे जोड़ लो सबसे लास्ट में, ठीक है। बस ये आपका पूरा कनेक्शन हो चुका है, आप इसे अब जला सकते हो और चला भी सकते हो, ठीक है। मुझे लगता है कि आपको इस चैनल से बेस्ट आपको कहीं भी सीखने के लिए नहीं मिलता होगा, और मिलता है तो आप सीखिए, सब जगह से सीखिए और नया नया सीखिए। अगर इस चैनल से आपको बेस्ट मिलता है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा तो कर लीजिए, क्योंकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ में बहुत सारी नॉलेज मैं देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर लाइव और न्यूट्रल भी हमने कनेक्ट कर लिए हैं, ठीक है। देख लीजिए कोई वायर आपस में कनेक्टेड इधर उधर ना हो, इधर उधर ना लगे, शॉर्ट सर्किट हो सकता है, इसलिए इसलिए पूरा इसका इंस्पेक्शन कीजिए तब जाके इसको चलाइए। फाइनली ये लग चुका है, देखिए ये हमारी आ, लड़ी को चली गई है, देखिए झालर को, ये वाली झालर को चली गई है, दो आपकी प्लस की और दो आपकी सीरीज की, और ये लाइव न्यूट्रल यहाँ से हमारी इस कनेक्टर से कनेक्टेड है। चलिए मैं इसको ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिएगा, देखिए अब ब्राइटनेस थोड़ा सा कम कर ली है और इसको मैं ले आता हूँ इधर पे। कैसा लगा, मज़ा आ रहा है? बिल्कुल। देखिए अब इसको हम चेंज करते हैं, इसके मोड को चेंज कर सकते हैं आप। देखिए अभी ओपन है, इसको मैं किसी सर किसी डब्बी में बाद में इसको लगा लूँगा, ठीक है। अभी ओपन सर्किट है तो इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से दबा लेता हूँ और इसके स्विच को मैं दबा के इसको चेंज करता हूँ। देखिए इसमें बहुत सारे इसमें ऑप्शन रहते हैं, मोड रहते हैं, इसको आप कंटिन्यू वाला भी बना सकते हैं इस तरीके से। अभी आपको ये ब्लिंक करते हुए लग रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर अगर आपको लगता है कि ये ज़्यादा ब्लिंक कर रहा है तो रेक्टिफायर ले लीजिए। सॉरी, यहाँ पर ये ब्लिंक नहीं कर रहा, बल्कि इसका मोड ही कुछ ऐसा है। देखिए देखिए आपको मैं और दिखाता हूँ। देखिए एक बार एक सर्किट चल रहा है, एक बार एक सर्किट चल रहा है। देखिए एक सर्किट, और हाँ इस टाइप का भी मोड है, अलग अलग इसमें मोड इस्तेमाल करे गए हैं। देखिए ये देखिए एक और एक आपस में चल रहा है, वन टू वन टू। देखिए ये वाला मुझे ज़्यादा बेस्ट लगता है, आपको कौन सा बेस्ट लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से इसका आप पूरा बना सकते हैं और तैयार कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई और कुछ सीखने के लिए तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसको आप किसी भी बॉक्स में फिट करके आप ईजी तरीके से इसको बना सकते हैं, या आप पुराना बॉक्स हो तो उसमें भी आप डाल सकते हैं। बाकी और भी कुछ आप प्रोजेक्ट्स चाहते हैं या फिर कोई भी ऐसी दिवाली से रिलेटेड कोई रिपेयरिंग वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर लिख लेना। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। बाकी इसकी रिपेयरिंग की वीडियो ज़रूर देखिएगा।